हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नए video में। तो दोस्तों, इस video में हम बात करेंगे कि कैसे आप और हम जैसे कि किसी दूसरे या तीसरे देश से सामान इंपोर्ट कैसे कर सकते हैं। मान लीजिए अगर आपका कोई आइटम ऐसा है जो India में सस्ता है या China में अगर सस्ता में मिल रहा है, तो उस चीज़ को कैसे इंपोर्ट करें ताकि हमारा बिजनेस का लेवल जो है कि वो बड़ा हो जाए और हमारी इनकम जो अभी हज़ारों में है वो आगे चल करके हमारी इनकम जो है कि लाखों में हो जाए। तो इस video में मेनली हम यही बात करेंगे कि क्या वो लीगल process है जिस process के सहारे हम India से डायरेक्ट सामान Nepal में मंगा सकते हैं, चाहे वो कपड़ा हो, चाहे वो बर्तन हो, इलेक्ट्रॉनिक आइटम हो, कोई एजेंसी वगैरह का कोई सामान पार्ट हो जाओ, ये सभी मतलब कैसे इंपोर्ट करें हम Nepal में ताकि हमें कुछ ज़्यादा इनकम मिले, हम ज़्यादा कुछ कमा पाए। तो ये video अब तक का इस चैनल पे सबसे सुपर डुपर हिट वाला video होने वाला है। तो video को स्टार्ट करने से पहले ही एक लाइक जरूर से कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है, हम और अच्छे अच्छे नए नए जो जैसे कि वीडियोस वगैरह लेकर के आवे। तो चलिए हम video को शुरू करते हैं। तो नियम में यहाँ पे सबसे पहले यह है कि आप व्यापारिक उद्देश्य से किसी दूसरे या तीसरे मुल्क से सामान आयात करना अगर चाह रहे हैं तो सबसे पहले आपको अगर प्राइवेट फॉर्म है या साझेदारी वाला फॉर्म है तो इसके हक में वाणिज्य तथा आपूर्ति व्यवस्था विभाग में कंपनी है तो कंपनी के हक में रजिस्ट्रेशन कार्यालय में जो है कि कंपनी का रजिस्ट्रेशन करना होगा, या उद्योग है तो उद्योग विभाग में जो है कि आप अपना उद्योग फॉर्म या जो भी है वो आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, वो आपको दर्ता करना पड़ेगा। फर्स्ट स्टेप ये है। अगर कोई एजेंसी अगर खोलना चाहते हैं तो एजेंसी बन करके आप कार्गो के हक में आपको जो है कि वाणिज्य तथा आपूर्ति विभाग में एजेंसी का रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो ये एजेंसी के हक में हो गया। और दूसरा, और इसके बाद आपको वैट, V A T, V A T यानी कि वैल्यू एडेड टैक्स, वैट में आपको अपने कंपनी को जो है कि वो रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर अब अगला स्टेप ये आता है कि आप किसी सेलर से जो कुछ भी खरीदना चाह रहे हैं उस सेलर का जो एक बिल समझिए, उसको बिल बीजक जो भी होता है, तो बिल पे जो समझौता आप किए हुए हैं, जिस रेट में किए हुए हैं, तो उसका फाइनल बिल जो है कि वो आपको पहले लेना है। अगला स्टेप की हम बात करें तो अगले स्टेप में जिस सेलर से आप जो बिल लिए हुए हैं, जो समझौता पत्र, बिल या समझौता पत्र कुछ भी हो सकता है जिसमें आपका जो है कि अमाउंट वगैरह वो क्लियर दिखे कि इतने अमाउंट का हमें सामान मंगवाना है, तो उस बिल के सहारे आप Nepal के किसी भी बैंक में जा करके Pratit patra का एक डॉक्यूमेंट आता है, Pratit patra को आप खोल सकते हैं। तो जो सेलर से जो बिल मिलता है, सेलर से जो बिल आपका आता है या कोई एग्रीमेंट होता है सेलर के साथ में, तो उसके सहारे आप नेपाल में अगर मंगवाना चाह रहे हैं तो नेपाल में किसी भी बैंक के पास में वो डॉक्यूमेंट जो है कि वो दिखाएंगे, समझौता पत्र दिखाएंगे, तो उस बैंक में Pratit patra खोलने का जो काम है वो समझौता पत्र या बिल बीजक जो भी दिया है ये इससे आपका आगे बढ़ेगा। Pratit patra खोलना जरूरी होता है। अब ये Pratit patra क्या है ये मैं बोल के समझाऊँ, इससे बेटर ये होगा कि मैं आपको इसे सादा पेपर पे जो है कि वो ड्रॉ करके समझाता हूँ ताकि आपको समझने में थोड़ा और आसानी मिले। तो, तो ये Pratit patra होता क्या है इस चीज़ को थोड़ा सा समझिए। यहाँ पे मान के चलिए ये एक जो बायर है, बायर, बायर हो गया, ये हो गया सेलर। तो मान के चलिए ये हो गया आपका बायर, ये खरीदने वाला हो गया जो कि नेपाल में है, N E P A L Nepal. ये हो गया नेपाल का व्यक्ति और ये हो गया सेलर, यानी कि एस से हम इसको संबोधित कर रहे हैं सेलर को। और ये हो गया आपका India से, I N D I A, India से। अब ये इन दोनों में एक बात होती है कि हमें आपसे सामान खरीदना है। ये बंदा बोलता है हमें आपसे सामान खरीदना है India के पार्टी से, और India के पार्टी सामान वगैरह कुछ जो है से कि वो दिखाते हैं, ये कुछ सामान वगैरह दिखाए हैं और नेपाल के पार्टी को पसंद आ गया है कि मुझे ये खरीदना है। तो ये पार्टी कहता है कि मैं आपको माल दूंगा पैसे आने के बाद, लेकिन ये इसको ऐसा लग रहा है कि मैं इसको अगर पैसे दे देता हूँ माल से पहले तो हो सकता है ये मुझे चीट कर जाए, ये मुझे पैसा ना दे, सॉरी ये मुझे माल नहीं भेजे पैसा लेने के बाद में। तो ये चीज़ जो है कि ये बायर का डाउट है कि मैं पैसा अगर इसको दे देता हूँ इस ब-, इस वाले बंदे को तो हो सकता है ये जो है कि पैसा मिलने के बाद मुझे माल ना भेजे, मुझे माल ना दे। तो ये इसका डाउट है जो बाई कर रहा है। और डाउट करना भी चाहिए क्योंकि फर्स्ट टाइम होता है और किसी के ऊपर अचानक से ट्रस्ट जो है कि वो कर जाना मतलब अपने लिए वो आगे चल के घातक साबित हो सकता है। मान के चलिए अगर इसको पेमेंट मिला, अगर ये नहीं भी दिया, माल नहीं दिया, तो ये नेपाल से India बार बार नहीं जाएगा इससे पैसे मांगने या झगड़ा करने। तो अब ये सेलर का डाउट ये है कि मैं अगर इसको बिना पैसा लिए इस नेपाल वाले पार्टी को अगर मैं सामान दे देता हूं तो क्या गारंटी है कि ये हमें पैसा देगा। ये दोनों के प्रति जो है कि डाउट बना रहता है कि मैं अगर, जो बायर है वो कहता है कि मैं अगर इसको पैसा दे दूं और ये माल ना भेजे, और जो सेलर है वो उसके मन में ये रहता है मैं इसको माल दे दूं और ये मुझे पैसा ना दे। हालांकि दोनों जेन्युइन है, लेकिन कई ऐसे कंडीशन में होते हैं कि चीट कर जाते हैं लोग। सेलर अगर किसी बायर को सामान दिया तो बायर के द्वारा पैसे जो है कि लटका दिए जाते हैं, समय पे पैसा नहीं दिया जाता है। अगर किसी बायर किसी सेलर से अगर सामान खरीदता है तो पैसा पहले दे दिया लेकिन माल इन तक अब तक अभी भी नहीं पहुंचा है, तो ऐसे कंडीशन में बैंक आ जाता है। Pratit patra का काम है, ये हो गया आपका बैंक जो कि नेपाल के कस्टमर के नज़दीक में है, नेपाली बैंक।
और एक India का बैंक, ये इंडियन जो सेलर है, एक हो गया इनका भी बैंक। तो अब ये दोनों के बीच में जो है ऐसे कि बायर का नेपाली वाला बैंक और सेलर का India वाला जो बैंक है, ये मीडिएटर का जो है कि रोल निभाता है। और बायर से जो है कि Nepal के बैंक कुछ कमीशन लेता है और सेलर से कुछ जो है कि India के बैंक वाले ने कमीशन लेता है, तब जाकर के ये दोनों का काम जो है वो आसान हो जाता है। तो अब ये जो है कि बायर Pratit patra के खोलने जाता है तो ये Nepal के बैंक में जाएगा, Nepal के बैंक में पैसे वगैरह जो है कि डिपॉजिट करेगा और सेलर जो है वो India के बैंक नज़दीकी बैंक को जो है कि वो कांटेक्ट करेगा कि मेरे नाम से एक Pratit patra आ रहा है, उसको रिसीव कीजिए। तो ये दोनों के डॉक्यूमेंटेशन के काम जो है कि वो पूरा हो जाने के बाद में पेमेंट का लेन देन जो है बैंक टू बैंक होता है, ताकि आपका पैसा जो है कि सेफ रहे, कहीं पे ना डूबे। तो ये इन दोनों का जो है कि काम है, आप दोनों के बीच जो है कि मीडिएटर बन करके दोनों का कारोबार करवा देना। तो बायर का सामान भी मिल गया, सेलर का जो है कि मतलब पैसा भी मिल गया। तो इन दोनों के बीच में ये बैंक का जो है अहम भूमिका होती है। तो इसी को जो है कि इस बैंक के द्वारा प्रदान किए गए कुछ डॉक्यूमेंट होते हैं, उसको Pratit patra बोलते हैं। तो वही Pratit patra जो है कि आपको बनवाना पड़ेगा ताकि आप इस सेलर से डायरेक्टली सामान परचेज कर सके हैं। तो होप कि आप इस चीज को समझ चुके होंगे। तो जिस बैंक में आप Pratit patra खोल रहे हैं तो उस बैंक के कुछ नियम और कानून होंगे। तो वो नियम और कानून को जो है कि आप पूरा करते हुए कुछ आपसे सिक्योरिटी अमाउंट जो है कि वो बैंक लेता है, और वो बैंक जिस सेलर के देश के जो बैंक होते हैं, जिस कंपनी जो भी सेलर है, चाहे India के सेलर है या China के सेलर है, तो वो वो सेलर को जो है कि वहाँ के बैंक को अनुमति देता है कि इसको इतना पेमेंट जो है कि वो देना है वो सेलर को। ये दो मतलब बैंक जो है ये मीडिएटर का काम करता है ताकि आपका जो पैसा वो सही समय पर सही जगह पे पहुंचे, इसमें कोई बीच का जो है कि लफड़ा वगैरह ना हो। इसके चलते जो है कि बैंक को मीडिएटर यहाँ पे समझा जा सकता है। तो Pratit patra यहाँ पे जो विदेशी बैंक है उस बैंक के पास चला गया, यानी कि जो आप अमाउंट पे कर रहे हैं Nepal से, तो वो अब Nepal के बैंक के थ्रू अब India के बैंक में चला गया और वो सेलर जो है कि जिस बैंक का जो है वहाँ पे जिक्र किया होगा उस बैंक में वो उसका पैसा चला गया। अब वहाँ से उस बैंक के थ्रू जो है कि सेलर के पास नोटिफिकेशन जाएगा कि आपका पैसा जो है कि इस बैंक में आ चुका है, अब आप बायर का जो भी सामान है वो आप अब यहाँ से रिलीज कर दीजिए। तो जो सेलर है वो आपका जो अमाउंट का जो सामान वगैरह जो आप पसंद किए होंगे, जो पैक करवाए होंगे, तो वो अब वहाँ से ट्रांसपोर्ट के थ्रू आपको जो है कि भंसार तक पहुँचा देगा और जिस भी भंसार पे आपको सहूलियत हो उस भंसार पे आपको पहुँचा देगा।
तो अगले स्टेप की हम बात करें तो Pratit patra जिस बैंक में आप खोले होंगे उस बैंक के विदेशी विनिमय नियंत्रण यानी कि फॉर्म नंबर चार जो है उसके साथ साथ कुछ कागजात वगैरह जो है कि वो जिस भी भंसार पे आप कहेंगे तो वो सीलबंदी करके उस भंसार तक वो कागज को पहुंचाएगा। और उस कागज को देखते हुए जो भी कागज जो है से कि यहाँ के बैंक के द्वारा सीलबंदी करके भंसार तक पहुंचाया गया है तो वहाँ के अधिकारी वगैरह उस कागजात को देखेंगे और उसी के हिसाब से जिस जिस माल का आपने जिक्र किया होगा वहाँ पर, तो वो सभी माल वहाँ पे भंसार के अधिकारी आपके किसी जो है से कि एजेंट के सहायता से, या आप खुद जा सकते हैं तो जाइए, या आप किसी एजेंट को डॉक्यूमेंट के साथ में प्रमाणित करके भेजते हैं वहाँ पर, तो उसके सामने में वहाँ पर जांच पास की प्रक्रिया होगी। तो जांच पास होने के बाद में अब Nepal के भंसार में जो टैक्स होता है अपने सामान का अगर टैक्स पे कर देते हैं तो अब Nepal के किसी भी ट्रांसपोर्ट में हो सके तो आप ट्रांसपोर्ट में डाल करके माल लेकर के जा सकते हैं, या हो सकता है आपका कोई अपना निजी सवारी साधन हो तो उस सवारी साधन के थ्रू भी आप अपना सामान जो है कि अपने गंतव्य तक लेकर के आ सकते हैं। तो ये ही प्रोसेस है जो मेनली आपको मतलब करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत लगता है, लेकिन दो चार बार करेंगे तो आप सीख जाएंगे। तो मेनली Nepal का कारोबार जो है से कि इन दोनों देश के वजह से ही चलता है। ज़्यादातर इंडियन और जो चाइनीज आइटम होते हैं वो ज़्यादा सेल होते हैं यहाँ पे। कौन से आइटम पे कितने जो है से कि टैक्स लगता है, कितना जो है से कि वैट लगता है, तो इसका जो है से कि मैं एक नीचे हो सके तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां पर आप एक pdf का फॉर्म जो है से कि वो डाउनलोड करके देख लीजिएगा कि कौन से आइटम पे कितना परसेंटेज जो है से कि टैक्स लगता है Nepal में। तो यही सब चीज़ है। होप कि आज का ये video आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, और हाँ, चैनल पे नहीं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे इन्फॉर्मेटिव video वगैरह लेकर के आते रहता हूँ। मिलते हैं अगले video में नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए bye bye and take care.